Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो स्टूडेंट बिहार के हैं उन सबको पता चल गया होगा कि जो फर्स्ट राउंड एडमिशन लिया गया था वो पूरा का पूरा कैंसिल कर दिया गया था और मैंने कारण भी बता दिया था किस कारण से कैंसिल किया गया है। इस वीडियो में बात करने वाले कि बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट ये है कि 2nd Round का काउंसलिंग कब से शुरू होगा और जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग नहीं कराया है, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, 2nd Round में कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये पूरा डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दें, बिहार में जो फर्स्ट राउंड का एडमिशन कैंसिल हुआ था, इस सबका पूरा प्रोसेस चलेगा 2 अगस्त तक। 2 अगस्त तक लास्ट पूरा प्रोसेस चलेगा फर्स्ट राउंड का। फर्स्ट राउंड का 2 अगस्त होने के बाद आप सबको 4 अगस्त या 5 अगस्त के आसपास आपको 2nd Round का आपको काउंसलिंग शुरू होगा, यानी रजिस्ट्रेशन शुरू होगा। अब जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था वो 2nd Round में रजिस्ट्रेशन कर सकता है आराम से, न्यू स्टूडेंट। लेकिन जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर दिया था उनको 2nd Round में रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। उनको 2nd Round में सिर्फ और सिर्फ चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग का ऑप्शन करना होगा, ये प्रोसेस आपको करना होगा। तो फाइनल बात यह कि आपने अगर फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था तो 2nd Round में आपको मौका दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन करने का। 2nd Round में आपको रजिस्ट्रेशन कर देना अनिवार्य है ताकि आपको थर्ड राउंड और मॉपअप राउंड में आपको मिल जाए। अब आगे बात करते हैं कि आखिर कट ऑफ क्या रहेगा। तो फ्रेंड्स, पहले बता दूं कि जो फर्स्ट राउंड का, जैसे फर्स्ट राउंड का सीट का 48 सीट का डिक्रीजमेंट किया गया है, तो 48 सीट डिक्रीज होने के कारण एक तो फर्स्ट राउंड में 48 सीट ऐड था तो 599 कट ऑफ था, लेकिन 48 सीट कम हो जाने के कारण I hope, मुझे लगता है एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा 604 से लेकर 605 के आसपास, ये रहेगा एक्सपेक्टेड कट ऑफ। अब ये कट ऑफ रहने के बावजूद अब बात करते हैं second round, third round, mop up round तक कितना तक जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि 2nd Round तक 590 या 590 या 585 तक, 85 तो नहीं जाना चाहिए, 590 के आसपास मुझे लगता है कि 2nd Round में इतना कट ऑफ रहेगा जनरल के लिए। ओबीसी के लिए भी इतनी इसी के आसपास रहना चाहिए, एसटी एससी के लिए कम रहेगा, ठीक है। थर्ड राउंड, मॉपअप राउंड, मुझे ऐसा लगता है कि 580, मैं क्लियर बता रहा हूँ आपको, इसमें डीमोटिवेट नहीं होना है, जो फाइनलाइज्ड है उसको मैं बता रहा हूँ, आपको इस सबको एक्सेप्ट करना होगा। जो फाइनल लगता है मुझे कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम जाना चाहिए तो 575, 580 से कम कट ऑफ नहीं रहेगा बिहार में एमबीबीएस का, जनरल के लिए और ओबीसी के लिए। बाकी कैटेगरी का तो कम रहेगा। ये दो कैटेगरी जो अपर कैटेगरी है इनको नहीं मिलेगा। उसके बाद एससी एसटी ये जो अपर कैटेगरी है इन लोगों को भी कट ऑफ हाई जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आयुर्वेदिक का। तो फ्रेंड्स, आयुर्वेदिक का नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, मुझे इस वीडियो में इतना ही बताना था, अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching video.